राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो देखिए, आज मैं लेके आई हूँ आपके बेटे के लिए बहुत सुंदर से ग्लव्स। इसको boys पहन सकते हैं और जेंट्स मतलब कोई भी पहन सकता है इसे। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, टीनेजर्स boys बहुत सुंदर लगेंगे पहन के, विदाउट फिंगर है। तो करते हैं स्टार्ट। बनाने में बहुत इजी है ये, जितने देखने में सुंदर लग रहे हैं उतने बनाने में इजी है। और विदाउट फिंगर का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आप कुछ भी काम कर सकते हो, लिख भी सकते हो आप इससे, और कुछ भी कर सकते हो। तो ठंड से बचाएंगे और हमारा काम भी हो जाएगा, उतारने नहीं पड़ेंगे काम के लिए। तो करते हैं स्टार्ट।
तो देखिए मैंने साठ फंदे ले लिए हैं, सिक्सटी फंदे हैं। और अब मैं नॉर्मल ये मैंने डबल ऊन से लिए हैं, आप जैसे भी आप फंदे डालते हो वैसे डाल लेना। और बॉर्डर बनूंगी सीधा उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, जितना लंबा आपको चाहिए उतना कर लेना, फिर आगे बताती हूँ। और जितना आपको जितना भी बड़ा आप बना रहे हो, जितना आप स्वेटर में डालते हो बाजू में, उतने ही फंदे डालना आप ग्लव्स के लिए, तो इनफ रहेंगे वो। करते हैं स्टार्ट। तो देखिए बॉर्डर बन चुका है हमारा। तो ये लंबाई मैंने इतनी रखी है, चार उंगल, आप अपनी मर्जी से रख सकते हो। तो अब मैंने क्या करना है, फंदों के हिसाब लगाना है आपने। ये देखो हाफ हाफ करने हैं हमने पहले, हाफ इस साइड हाफ इस साइड। तो आपके जितने भी हैं, मेरे हो रहे हैं थर्टी साइड थर्टी साइड, तो मैंने डिजाइन डालना है। तो ये देखो यहाँ प्लेन का आपको हिसाब लेना पड़ेगा। ये एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, नौ प्लेन आ गए मेरे यहाँ पे। अब धागा आगे और दो उल्टे, फिर धागा पीछे, दो सीधे, और अब धागा आगे चार उल्टे, एक दो तीन चार। अब धागा पीछे दो सीधे, फिर धागा आगे दो उल्टे। अब देखिए हमने यहाँ नौ लिए थे सीधे, नाइन, तो अब हम यहाँ नाइन इस साइड के, नाइन इस साइड के, तो एटीन लेंगे, अठारह, नौ इस साइड नौ इस साइड, तो ये अठारह लेंगे हम। एक सीधे, दो तीन चार पाँच छ। ये मेरा जॉइंट आ रहा है, इसको मैं कैसे छुपाऊंगी देखो, इस तरह करूंगी इसको, ये इस तरह सिलाई के ऊपर, और इसको ऐसे बुन लूँगी। सात आठ, फिर दोबारा करूँगी, जितना लंबा है नौ, इसमें रैप हो जाएगा ये, दस ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। ये अठारह आ गया हमारे बीच में, एटीन आ गया हमारे बीच में, अठारह। तो अब मैंने देख धागा आगे करना है और दो उल्टे, फिर धागा पीछे, दो सीधे और अब चार उल्टे, जैसे हमने यहाँ पे किए थे, चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर धागा पीछे, दो सीधे, बहुत इजी है, और धागा आगे, दो उल्टे। तो ये हो गया हमारा पैटर्न। पैटर्न हमने दो ही डालना है, एक हमने यहाँ हथेली में यहाँ डालना है और एक यहाँ पे डालना है। तो अब ये हमारे नौ बचेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। अगर आपके कम या ज़्यादा फंदे हैं, बच्चे का बना रहे हो, हो सकता है कम या ज़्यादा है, तो आप इनमें जो सीधे बुने हैं हमने ये और बीच में डबल और ये, इनमें से कम करना है आपने, और बाकी ये पैटर्न वैसा ही रहेगा आपका। तो ये फुल साइज है तीस फंदों का। अब हमने जो नौ उल्टे लिए थे, तो एक, दो, तीन, इनको नौ सीधे लिए थे उनको हमने उल्टा लेना है, और जो सीधे लिए थे उनको उल्टा लेना है, जो उल्टे लिए उनको सीधा लेना है। इस तरह हमने ये रिपीट करनी है सिलाई, सीधे के ऊपर सीधा और उल्टे के ऊपर उल्टा। छः, सात, आठ, ये नौ, नौ उल्टे आगे उल्टी सिलाई में। अब ये दो हमारे ये सीधे आगे, फिर ये दो उल्टे आगे, अब चार हमारे सीधे आएंगे जो हमने उल्टे लिए थे। बस इसी तरह रिपीट करनी है सिलाई सीधी में, फिर बताती हूँ। तो देखिए उल्टी सिलाई हमने ले ली है। अब हमारी तीसरी सिलाई है, तो उसी तीसरी सिलाई हमारी पहली की तरह आएगी, सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा। वैसे ही हमारी उल्टी आएगी, सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा। तो दो सिलाई हम ले लेते हैं सीधी उल्टी। तो जो हमारा सीधा आ रहा है उस पर हम सीधा बुनेंगे, जो उल्टा आ रहा है उस पर उल्टा बुनेंगे। फिर आपको पांचवी सिलाई पे बताती हूँ क्या करना है। तो देखिए चार सिलाई ले ली हमने इस तरह से। अब हमने क्या करना है, देखो दिख रहा होगा आपको। तो अब ये दो हमारे, ये नौ हमारे सीधे सीधे रहेंगे। ये जो हम सीधे बुन रहे हैं ये हमारे सीधे ही रहेंगे, पहले वाले और सेंटर वाले और लास्ट वाले। तो ये नौ फंदे हमारे सीधे हैं और दो उल्टे। बहुत इजी पैटर्न लेके आती हूँ मैं हर वीडियो में, कोई भी उसको बना सकता है। तो अब हमने क्या करना है, ये अब इस तरह से ये जो दो हैं, ये चार हमने सिलाई में ले लिए। अब इन दो को, ये जो सीधे हैं इनको इस साइड और ये जो उल्टे हैं इनको इस साइड, तो ये इनको ट्विस्ट करेंगे हम चार फंदों को ऐसे।
ये जो सीधे वाले थे हमारे अंदर की तरफ आ गए हैं और जो उल्टे थे बाहर वाली तरफ आ गए हैं। तो अब इस साइड वाले देखो, ये तो हमने कर लिए। अब ये जो चार हैं ये इनको इसमें ले लेंगे और ये सीधे वालों को हम अंदर की साइड और इसमें हम इनको वापस कर देंगे और इनको चारों को बुन लेंगे। बस ये सीधों को हम अंदर की साइड लाएंगे और उल्टों को बाहर की साइड ले जाएंगे। तो ये हमारे आठ फंदे थे जो ट्विस्ट हो गए हैं। और अब हमने ये दो उल्टे, ये बाकी जो अठारह ये हमने सीधे लेने हैं, पीछे की साइड लेने हैं ये। अब देखो ये आगे दोबारा से एक बार और बताते, ध्यान से देख लो। दो हमारे उल्टे आ गए। अब हमारे जो ये हैं इनमें से हम चार को इस सिलाई में लेके और ये जो सीधे वाले हैं इनको हम आगे ले आएंगे और ये उल्टे इस साइड आ जाएंगे। ये ट्विस्ट हो गया हमारे। बस यही आपने ध्यान से देखना है और इसको भी ऐसे करना है। चार फंदे हैं हमारे, इनको हम पीछे ले जाएंगे और इनको आगे ले आएंगे, इन सीधों को आगे ले आएंगे। ये अब बाकी हमारी जो सिलाइयाँ हैं, हमने ग्यारह सिलाइयाँ बुननी है, तो ग्यारह हमने सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा वैसे बुननी है जैसे हम बुन रहे थे। बस ये सिलाई हमने ट्विस्ट की है। अब हमने ग्यारह सिलाइयाँ ऐसे ही बुननी है। बारहवीं पे फिर बताती हूँ मैं आपको। ग्यारह भी बुन सकते हो आप, नौ भी बुन सकते हो, आपकी मर्जी है। अगर आपका बच्चा छोटा है, छोटा ग्लव्स बना रहे हो तो आप नौ बुन लेना, नौ काफ़ी हो जाएंगी। तो मैं फुल साइज बना रही हूँ तो मैं ग्यारह बुनूंगी। देखिए ग्यारह सिलाई ले ली मैंने। अब ये बारहवीं सिलाई है मेरी, तो ये मैंने नौ ले लिए हैं सीधे। अब ये दो उल्टे, अब इनको फिर हमने ट्विस्ट करना है। तो ये ये वाले हैं जो अब ये आगे आएंगे। पहले ये वाले आगे आए थे, अब ये वाले आएंगे। सॉरी, ये मतलब सेंटर में और ये वाले आगे, ऐसे इस तरह से। अब ये दोबारा से ये वाले जो हैं ये यहाँ सेंटर में आएंगे और ये सेंटर वाले पीछे जाएंगे।
बस ये थोड़े आपने ध्यान से डालने हैं। चाहो तो आप तीसरी सिलाई यूज़ कर सकते हो, क्योंकि तीसरी सिलाई में वेरी इजी इजी से हो जाता है। तो ये इसमें डाल दिया, चारों को हम बुन लेंगे। एक, दो, तीन और ये चार, ये हो गए। अब दो ये उल्टे हो गए हमारे और ये अठारह हमारे फिर सीधे हो गए। बस ये इस तरह ट्विस्ट करने हैं, एक बार बता देती हूँ आपको। ये अठारह हमने ऐसे लेने हैं। तो देखिए एक बार और देख लो, जो ये दो वाले फंदे हैं, ये दो फंदे हैं बाहर वाले, इनको हमने यहाँ अंदर यहाँ लाना है सेंटर में, और ये सेंटर वाले इनको हमने स्टार्टिंग में लाना है। बस ये करना। तो इसके लिए हमने इन दो फंदों को इस तरह से ले लेंगे। ये देखो अभी दो उतार के बहुत आराम से। तो ये मेरा डार्क कलर है, थोड़ा आपको दिख भी कम रहा होगा। और ये हो गए। तो अब ये इस तरह से ये वाले यहाँ पे, और इनको ले आएंगे हम सेंटर में। ये अब ऐसे बुन के, और उल्टी सिलाई में सीधे के ऊपर सीधा और उल्टे के ऊपर उल्टा। फिर उसके बाद अगली सिलाई में मैं बताती हूँ। उल्टी सिलाई तो आपने ऐसे बुननी है, जहाँ सीधे हैं वहाँ सीधे, जहाँ उल्टे हैं वहाँ उल्टे। फिर नेक्स्ट सिलाई में मैं आपको बताती हूँ, थोड़ा चेंज करेंगे हम। तो देखिए ट्विस्ट हमने कर दिए थे, उल्टी सिलाई ले ली। अब हम देखो ये मैंने ले लिए हैं सीधे फंदे, दो उल्टे, और अब ये जो हमारे आठ फंदे हैं इनको हमने क्या करना है, ये दो सीधे लेने हैं जैसे यहाँ नीचे लिए थे एक बार, और बाकी ये चार उल्टे, तीन चार, और फिर ये दो सीधे जैसे हमने नीचे लिए थे ये वाले वैसे लेने हैं, फिर दो उल्टे। अब देखिए जो अठारह है ना यहाँ पे, अब आपने ये नापना है, अंगूठा निकालना है हमने यहाँ से, ये जेंट्स है मेरा, देखो मेरा तो छोटा पड़ जाएगा, तो यहाँ से ये चीज़ है जो हमारी ये वाली यहाँ आ जाए, और ये नापना है आपने ये चीज़। फिर यहाँ से हमने अब फंदे बढ़ाने हैं, अंगूठे के लिए निकालने हैं, तो वो मैं निकाल रही हूँ। तो ये सेंटर के हमारे नौ फंदे हैं, तो अब मैं सात बुन लूँगी, सॉरी आठ बुन लूँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ये बीच में दो रहने दूँगी यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो इस तरह से ये जो है, ये आठ फंदे बुन लिए मैंने, सेंटर के दो छोड़ दिए हैं। ये ये देखो इस तरह से फंदा उठाया मैंने। तो यहाँ मैंने फंदा बढ़ाना है एक, फिर ये मैंने दो ऐसे बुनने हैं, फिर उसके बाद ये यहाँ से इस तरह उठाना है एक फंदा। तो इससे हमें जाली नहीं आएगी। जाली से बढ़ा सकते थे हम, पर ये हमने जाली नहीं बनानी और ये अब आठ फंदे ऐसे बुन लेंगे। तो ये दो दो फंदे आपने हर बार बढ़ाने हैं। हर आठ फंदे के बाद आपने दो फंदे बढ़ाने हैं। एक सिलाई और बता देती हूँ आपको अगली। और ये बाकी वैसे नॉर्मल बुनना है हमने, जैसे अभी बुना था। ये दो सीधे और चार उल्टे, दो तीन चार उल्टे और ये दो सीधे। उल्टी सिलाई वैसे जैसे आप बुनते आ रहे हो, सीधे के ऊपर सीधा और उल्टे के ऊपर उल्टा। एक सिलाई और मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे हमने फंदे बढ़ाए थे। ये सीधी सिलाई ले दी हमने। अब उल्टी देखो, उल्टी हमारी इस तरह से आती है। जहाँ सीधा है वहाँ हमने सीधा बुना, जहाँ उल्टा है वहाँ उल्टा बुना है। तो नेक्स्ट में फिर बात आपको एक बार और बता देती हूँ कैसे बढ़ाने हैं। तो देखिए फिर सीधी सिलाई आ गई हमारी, यहाँ तक हमने बुन लिया है। तो एक बार और बता देती हूँ, ध्यान से देख लो। ये आठ बुनने हमने, आठ बुने थे ना पहले, आठ बुनने छः सात और ये आठ। तो अब ये यहाँ से इस तरह से ये वाला इस तरह उठाएँगे और इसमें डाल के इस तरह बुन लेंगे इसको। फिर ये चार हो जाएँगे। अभी हमारे दो थे बीच में, एक दो तीन चार, ये हमारे बढ़ जाएँगे क्योंकि हम बढ़ा रहे हैं। और यहाँ से फिर एक और उठाना हमने, या इस साइड से उठा लो या इस साइड से, आपकी मर्जी है। तो ये उठाना है और ये बुनना है। तो ये हमारे बढ़ते चले जाएँगे। ये हमने कब तक बढ़ाने हैं? जब तक हमारा अंगूठे लायक नहीं हो जाते। अगर आपके बच्चे का अंगूठा पतला है, अब अंगूठे के ऊपर है कि अगर आप छोटे बच्चे को बना रहे हो तो दस फंदे भी बहुत हैं, और अगर आप छः सात साल के बच्चे बना रहे हो तो बारह फंदे बहुत हैं। तो अब मैं जेंट्स बना रही हूँ तो उसके लिए फिर मुझे ये अठारह फंदे कम से कम चाहिए, सोलह या अठारह फंदे। तो अठारह फंदे हो जाएँगे, फिर मैं इनको स्टॉप कर दूँगी, तब तक मैं बढ़ाती रहूँगी। ये ये हमारे आठ ही फंदे रहेंगे।
ये साइड वाले हमारे आठ ही रहेंगे, बीच के हमारे बढ़ते चले जाएँगे। और जब तक कि हमारे अठारह फंदे नहीं हो जाते या सोलह नहीं हो जाते, अब जितना आपका अंगूठा बचेगा उस हिसाब से बढ़ाना है, तब तक हम इनको बढ़ाते रहेंगे और ऐसे बुनते रहेंगे। तो ये बना के फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। तो देखिए अंगूठे के हमारे ये हो गया, ये सिक्सटीन हो गया हमारे सेंटर वाले। देखिए शायद आपको नज़र आ रहे होंगे ये वी शेप में, ये देखो। तो ये हमारे अंगूठे के बड़े हैं। तो अब हमने क्या करना है, देखो यहाँ से यहाँ तक तो मैंने बुन लिया है और अब ये आठ फंदे बुनने मैंने पहले, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब ये बीच वाले जो हमारे सिक्सटीन है, ये हमने घटाने हैं, सोलह हैं जो ये घटाने हैं। तो इसको हमने क्या करना है, अब एक और अब इसको इसमें से निकाल देंगे। आप जैसे भी घटाना चाहते हो थोड़े ढीले ढीले घटाना ताकि उंगली में फंस जाए, मतलब बहुत लूज भी नहीं होना चाहिए और बहुत टाइट भी नहीं घटाने। तो ये हमने सोलह फंदे जितने हमने बढ़ाए उतने हम घटाएंगे। मेरा फंदा निकल गया है, मैं अभी बताती हूँ आपको। तो बस ये घटाने हमने दो, तीन, चार, पाँच, छः, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं घटाने आपने और लूज भी नहीं, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये तेरह, चौदह, पंद्रह और ये सोलह। और ये बाकी जो बचे हमारे आठ हैं, इनको हम बुन लेंगे। ये देखो, अब ये देखो आपने आठ इस साइड है और आठ इस साइड है हमारे। अब बाकी हम सेम बुनेंगे और उल्टी सिलाई में बताते हैं फिर मैं आपको। इसको हम ऐसे बुन लेंगे सेम जैसी थी हमारे पास। ये देखो, ये जो हमारे उल्टे फंदे हमने यहाँ पे लिए हैं, ये चार फंदे, ये हमने उल्टी सिलाई में भी उल्टे ही बुने हैं। तो ये धारियाँ हमारी मोटी सी दिख रही है, इसलिए हमने उल्टी सिलाई में ये उल्टे ही बुने हैं। अभी बताती हूँ मैं आपको, इसका आपने ध्यान रखना है बस, बाकी सब हमने ऐसे बुना है।
देखिए ये फंदे थे, वैसे हम सीधे बुनते बुनने थे हमने इसको, पर हमने उल्टा ही बुना इसको ताकि ये धारियाँ मोटी मोटी नज़र आए, थोड़ा उभर के आए हमारा, इसलिए इसको हमने उल्टा ही बुनना, उल्टी सिलाई में। चार फंदों को, चार के पूरे उल्टे हैं ये, आठ फंदे हमारे। अब यहाँ पे ये दो सीधे, बाकी ये आठ उल्टे। तो पिछले मैंने ग्लव्स बनाए थे उसमें ही मैंने थंब नहीं बनाया था, अंगूठा नहीं बनाया था, सॉरी। ये तो इसमें मैंने बनाया है, तो वो लड़कियों का था, आप उसको भी ऐसे बना सकते हो, आपकी मर्जी है। तो देखिए हमारा अंगूठा निकल आया है। अब हमने क्या करना है, इसको ये तो हमने घटा दिए थे, अब यहाँ से हमने टाइट बुनना है थोड़ा सा, थोड़ा इसको खींच के रखना है ताकि जाली ना आए। बस बाकी हमने सेम ही बुनना है। अब हमने यहाँ तक बुनना है जब तक ये हथेली हमारी पूरी नहीं हो जाती, यहाँ तक, यहाँ तक बुन के फिर मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए अब हम इसको ये क्लोज करेंगे इस डब्बी को। तो अब हमारी छः सिलाइयाँ और बुननी है हमने, बस ये देखना है आपने इस हथेली से छः सिलाइयाँ और बुननी है और उससे पहले हमने इसको क्लोज कर देना है, जितनी भी लंबी आपकी। तो ये मेरी ग्यारह धारियाँ हो गई हैं यहाँ से, इलेवन ये वाली। तो अब मैं इसको क्लोज कर रही हूँ। देखो क्लोज ऐसे करना है, ये जो दो है सीधे वाले इनको हमने सेंटर में लाना है और ये वाले हैं जो इनको हमने इस साइड लाना है। तो ये देखो एक दो, इनको बुन लेंगे हम चारों को, तीन और ये चार। एक बार और देख लेना, ये हैं जो दो उल्टे वाले, इनको हमने बैक ले जाना है और ये यहाँ से पीछे से उठा लेंगे हम, देखो इन दो को, और इनको हम यहाँ ले लेंगे सिलाई में, तो इधर। तो ये हमने सेंटर में लिया है और सेंटर वालों को हम साइड में ले गए। बस ये हमारा क्लोज हो गया। और उसके बाद हमने पांच सिलाइयाँ और बुनेंगे, एक तो ये होगी और पांच सिलाइयाँ और बुनेंगे फिर सीधी उल्टी। फिर उसके बाद जैसे देखो स्टार्टिंग में बनाया था हमने इस तरह से दो सीधे चार उल्टे दो सीधे, फिर ऐसे बनाना है हमने। तो एक बार और दिखा देती हूँ आपको, ये हो गए। ये दो, एक मिनट, ये दो सीधे वाले हमारे। तो इन चारों को लेके हमने यहाँ से इनको ले लेंगे और इनको निकाल के इस साइड ले आएंगे।
बस इसी तरह ट्विस्ट करने हैं ये। बहुत इजी है और अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लग रहा कोई और डिज़ाइन बना सकते हो। अब ये जो है हमारे ये वाले उल्टे तो इनको हम बैक ले जाएँगे, पीछे से लेंगे इनको दो को और इनको लेके आगे कर लेंगे। बस बाकी हम कंटिन्यू पाँच सिलाइयाँ ऐसे बुनेंगे जैसे मैंने आपको बताया अभी। ये दो सीधे, चार उल्टे, दो सीधे। उल्टी सिलाई तो आपको पता ही है कैसे बुननी है। फिर उसके बाद बताती हूँ मैं आपको फिंगर्स बनानी। अब देखिए लंबाई पूरी हो चुकी है इसकी। अब हमने क्या करना है, ये जो सेंटर वाले हैं हमारे, अब जितने भी आपके फंदे हैं उनको आपने चार भाग में डिवाइड करना है, फोर पार्ट्स में। तो जैसे मेरे हैं ये फिफ्टी एट है, तो ये मतलब फोर्टीन फोर्टीन हो गए और दो एक्स्ट्रा हो गए, फोर्टीन फोर्टीन, चार भाग में हमने करना है ये फोर पार्ट में। तो फोर्टीन के हिसाब से हमारे हो गए फिफ्टी सिक्स और यहाँ हो गए हमारे सिक्सटीन। चार तीन जगह हमारे फोर्टीन फोर्टीन हो गए और एक उंगली में हम कर लेंगे सिक्सटीन। अब हमने उंगलियां बनानी है क्योंकि अभी सेंटर वाले हमारे ये सिक्सटीन है, तो इनको बुनेंगे हम बस। अब सेंटर वाले हैं जो, अब सेंटर देख लेना आप कहाँ है आपका सेंटर, तो वहाँ से आपने इस तरह से डिवाइड करने हैं और अभी हम बीच वाले बुन लेंगे। तो बस यही बुनने हैं और सिलाई में चाहे आप इनको अलग कर लेना, चाहे इसी सिलाई में बुन लो, आपकी मर्जी है। बस याद रखना है या मार्क लगा देना आपने, तो मार्कर बहुत ज़रूरी है, भूल जाओगे नहीं तो। दो तीन चार पाँच, मैं काउंट करके काम चला रही हूँ। छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और ये पंद्रह और सोलह, सोलह। तो अभी हम यहीं से, ये देखो जो हमारे ये हो गए फंदे, यहीं से हमने टर्न होना है, अब इनको ही बुनना है बस। तो छः सिलाइयाँ बुन लो आप, छः सिलाइयाँ काफ़ी हैं, और अगर आपने ज़्यादा बुननी है तो ज़्यादा बुन सकते हो। तो ये दो सिलाइयों का सबसे इजी मेथड है ग्लव्स बनाने का। आप इसे पूरी उंगलियां बना सकते हो। और एक अब यहीं से हम टर्न हो जाएंगे। ये देखो ये वाले नहीं बुनेंगे और ये वाले नहीं बुनेंगे, यहीं से टर्न इनको ही बनाना है आपने। चार छः सिलाइयाँ जितनी आपने लेनी है, तो मैं छः सिलाइयाँ बहुत हैं मेरे हिसाब से, तो आठ भी कर सकते हो आप। अगर छोटा बच्चा है तो चार भी कर सकते हो। अपने हिसाब से आपने जितनी उंगलियां रखनी है उतनी रख सकते हो। तो आप इनको उल्टा उल्टा भी बुन सकते थे, जैसा आपको अच्छा लगे वैसे बुन लो।
बहुत इजी तरीका बता रही हूँ आपको उंगलियाँ निकालने का। चार सिलाइयाँ होगी। आप इन उंगलियों को उल्टा उल्टा भी बुन सकते हो और बॉर्डर की तरह बुन सकते हो, उल्टी सीधी, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे आप बुन सकते हो। अब ये हमारी छः सिलाइयाँ होगी। ये इतना आएगा देखो छः सिलाइयों में। अगर आपको और लंबी करनी है तो आप और लंबी कर सकते हो। अब मैं इनको बंद कर दूँगी। तो बंद ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा लूज, जैसे हमने अंगूठे की की थी वैसे बंद करनी है ये। तो देखिए ये हमने बंद कर दिए है। अब ये हमारी एक फिंगर पूरी हो गई है। अब हमने दूसरी बनानी है। तो यहाँ से देखो हम, अब हमने सेवन सेवन लेने हैं, क्योंकि हमने इधर से मैंने आपको पहले बोला था दोनों साइड से। तो यहाँ पे बाँध सकते हो आप इसको इधर से, धागे को इस तरह से। अब इसमें गांठ लगा लो ताकि खुले ना। तो यहाँ देखो हमने इसको लॉक कर दिया और अब यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, सात हो गए। अब यहीं से हमने मुड़ना है, सात इस साइड के और सात इस साइड के लेने हमने। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। तो अब इनको हमने वैसे बुनना है। अब ये छः सिलाइयाँ पूरी करनी है, दो हमारी हो चुकी है, चार और करनी है पूरी बस। तो इसी तरह ये भी बंद करनी है सेम।
तो देखिए एक ये बन गई, एक ये बन गई। तो अब बाकी की भी हम ऐसे बनाएँगे। तो यहाँ से धागा हमने यहाँ अटैच करना है और ये हमने सात सात फंदे, बस दो फिंगर और रहेगी हमारी, सात एक सात एक। तो ये भी ऐसे बना लेंगे सेम और फिर हम इनको सिल लेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। और दूसरा हमने सेम वैसे ही बनाना है, बिल्कुल सेम वैसे ही बनाना है। और यहाँ आपने देखो, यहाँ अगर आपके पास है तो दो बीड्स लगा देना या आईज हैं छोटी छोटी कई बार होता है टेडी बियर फट जाते हैं तो उनकी आइज़ भी लगा सकते हो आप, बटन भी लगा सकते हो या आप सुई से भी धागे से भी कर सकते हो। तो बस बन के तैयार है, सेम दूसरा भी ऐसे ही बनाना है। तो अगर मेरा चैनल आप सॉरी मेरे बनाए वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाना, क्योंकि आने वाले वीडियोज आप तक पहुंच जाते हैं उसको दबाने से। तो घंटी होती है कि उसको घंटी को दबा के तो आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक आ जाती है। तो तो देखिए हमने सिलाई कर दी है और इस साइड की भी कर दी हमने सारी और ये फिंगर्स की भी कर दी है। अब इनको सीधा कर लेंगे। तो ये हमारा ग्लव बन के तैयार हो गया। अब दूसरा बनाने की तैयारी करते हैं। दूसरा बिल्कुल सेम बनाना है, कुछ भी डिफरेंट नहीं करना, बस इसको सीधा करो और यहाँ पे आप आज लगा सकते हो तो लगा लेना, वैसे कोई ज़रूरी भी नहीं है। तो thanks for watching my video, मिलते हैं अगले वीडियो में।